नमस्कार दोस्तों, हमारे यूटुब चैनल पर आप सभी का स्वागत है तो इस वीडियो से हम होल नंबर्स के टॉपिक को स्टार्ट करेंगे होल नंबर्स तो ये मैथेमेटिक्स का भूती इंपोर्टन टॉपिक है इसलिए ध्यान रखे utpik के बारे में तो सबसे पहला point है successor and precedeb时 तो ये successor और precedecer क्या होता है ये हम इस वीडियो में समझेंगे तो हमारे पास समझो की एक नंबर है जैसे की 16 तो अगर मेरे पास 16 नंबर है तो इसका successor अगर मुझे find out करना है तो वो मैं कैसे कर सकता, इसके लिए मुझे इस 16 number में एक number को add करना होगा, इस एक number को add करने के बाद मुझे जो number मिलेगा, वो होगा मेरा 16 number का successor, तो 16 प्लस 1 होता है 17, तो 16 का successor, 16 का successor है 17 number, तो यह 17 नमबर जो है यह हमारा 16 नमबर का सक्सेस है तो अब हम predecessor कैसे find out करते हैं वो देखेंगे तो समझो मेरे पास वही नमबर है 16 तो 16 में से जब मैं एक नमबर को minus करूंगा तब मुझे जो भी नमबर मिलेगा वो होगा मेरा predecessor यानि कि इस केस में 16 वजार एक करने पर 16 माइनस 1 करने पर हमें मिलता है 15 नमबर तो यह जो 15 नमबर है वो मेरा 16 नमबर का precede sir है तो 16 नमबर का precede sir हमारा 15 नमबर होता है 15 नमबर तो वेसे ही अभी 15 नंबर का सक्सेशर कोन? तो 15 नंबर का सक्सेशर है 16 नंबर और 17 नंबर का प्रिसीडेशर कोन? तो 17 माइनस 1 करने पर हमें मिलता है 16 नंबर तो 17 नंबर का प्रिसीडेशर ये वाला 16 नंबर होता है और 16 नंबर जो है उसका successor यह होता है 17 नंबर या फिर 15 जो नंबर जो है उसका successor हमारा 16 नंबर है तो आपको यह successor और predecessor अच्छे से समझ में आ गया है इसलिए अब हम क्या करेंगे अब हम number line के बारे में जानेंगे तो यह number line क्या होती है तो दूसरा topic है हमारा number line तो हमारे पास whole numbers से पहले जो शुरुवात में हमें numbers शिखाए जाते है वो हते natural numbers natural numbers तो यह natural numbers हम ज्यादा तर कहां यूज करते है पता है ज्यादा तर हम जब खेलने खेलते वक्त इन natural numbers का यूज करते है अगर आपने किसी को बोला कि पकड़ा पकड़ी खेलते है और आपने बोला कि अभी तुमारे उपर राज्य है तुम एक से सव तक नंबर पहले पड़ो बाद में तुम हमें डुणने के लिए आजाओ तो यहाँ पर उसने क्या बोला कि एक से दस तक या फिर एक से सव तक वन तू तेन या फिर वन तू हंड्रेड ऐसा काउंटिंग करने को बोला कि तो जो नंबर वन से स्टार्ट होते है वन तू थी फोर तुदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉदॉ मतलब जो हमारा वो subsidy होता है उसमें जो dice होता है उसके उपर भी natural numbers ही use होते हैं उसमें हमारे numbers होते है 1,2,6 तो 1,2,3,4,5,6 तो यह सभी natural numbers है तो ज्यादा तर हम खेलकुत के वक्त में natural numbers का use करते हैं तो इन natural numbers के बाद जो numbers आते हैं वो होते हैं हमारे whole numbers तो यह whole numbers जो है, whole numbers, तो यह whole numbers हमारे 0 से लेके infinity तक जाते हैं, 0 से लेके infinity तक यह हमारे count कर किये जाते है, whole numbers, तो आप इनमें difference देख सकते हैं, कि natural numbers, यह जो होते हैं, उनमें 0 नहीं होता है, natural numbers के अंदर 0 नहीं होता है, तो 1 से लेके infinity तक होता है, यह देखें, 1 से लेके infinity तक, और जो whole numbers होते हैं, उनमें 0 होता है, 0, तो यह 0 से लेके infinity तक होते है, तो यह numbers के बारे में हम इस topic से शुरुआत करेंगे, पढ़ने के लिए, तो यह हमारी एक number line होती है ऐसी all numbers की इसमें शुर्वा 0 से होती है 0 1 2 3 तो इसे number line बोलते है number line 5 6 7 ऐसा infinity तक dot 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 infinity तक तो यह आप देख सकते हैं यहां पर arrow दिया है मतलब क्या कि यह infinity तक बढ़ता ही जाएगा बढ़ता ही जाएगा ऐसा कभी खतम नहीं होगा और यहां पर हमने ऐसा dash दिया है आप देख सकते हैं 0 के बार dash है ऐसा सीधा वाला मतलब यहां पर वो stop हो गई number line हमारी stop होगी यहां पर वैसे नेचरल नंबर की अगर नंबर लाइन आपको ड्रॉ करने को लोग बोल जाए तो वह ऐसे आएगी सीमिलर ही दिखेगी होल नंबर के जैसी बस शुरूवात one number से होगी यह से one two three four to infinity तक डट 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 इंफिनिट तक यह हमारी नेचरल नंबर की नंबर लाइन है और यह हमारी whole numbers की नंबर लाइन है तो दोस्तों अगर आपको हमारा हमारा यह whole numbers का सबसे पहला video पसंद आया है तो इस channel को जल्दी से subscribe किजिए और हमारे इस चैनल को आपके फ्रेंड्स के साथ चरूर शेर किजिए जिसके वज़े से हमें बहुत सारी मोटिवेशन मिलेगी और हमारी एक वेबसाइट भी है diversifyindia.in उसके उपर जाके विजिट किजिए और वहाँ पर आपको बहुत सारे धेर सारे वेब टूल्स मिलेंगे उनका यूज़ करके आपकी अगर वेबसाइट हो तो उसको पीड़ करने के लिए वो यूज़ में आ सकते हैं या फिर डे टू डे लाइक में भी वो टूल्स आपको यूज़ में आ सकते हैं तो दूबवाँ दूल्स